Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे SILENT SENTINELS के बारे में। SILENT SENTINELS क्या होता है सर, समझाऊंगा। तो SILENT SENTINELS, the story of megaliths, the story of megaliths. अभी इस चीज पे ध्यान दो। देखो सबसे इंपॉर्टेंट यहां पे यही है इस टॉपिक में कि आप हेडिंग को समझ लो अच्छे से, try to understand and relate the topic with the heading. ठीक है, हेडिंग क्या बोल रही है आपको, मेगालिथ टाइम पीरियड की स्टोरी समझाने वाली है। तो मैं आपको थीम बताऊं, वैसे तो मैं आपको पिछले वीडियो में कनेक्ट करवा चुका हूं। देखो थीम क्या है हमारी, आपने ये देखा कि नॉर्थ इंडिया जो है आपका ये वाला पार्ट, तो यहां पे तो वैदिक लिटरेरी मटेरियल मिला आपको, ऋग्वेद मिला, ठीक है, सामवेद, यजुर्वेद, ये सारे वेद मिले, लिखा हुआ मटेरियल मिला जिसे पढ़ के हम समझ गए कि अच्छा history क्या रही होगी इस टाइम पीरियड की। लेकिन साउथ की अगर आप बात करते हो, नॉर्थ ईस्ट की अगर आप बात करते हो, कश्मीर की अगर आप बात करते हो, तो ये एरियाज में हमें उतना ज्यादा लिटरेरी मटेरियल नहीं मिला। अब लिटरेरी मटेरियल नहीं मिला तो क्या मिला सर फिर यहां पे, ठीक है, तो यहां पे हमें लिटरेरी मटेरियल की जगह मेगालिथ्स मिले। ठीक है, मेगालिथ्स क्या होते हैं, तो मेगालिथ्स मतलब हमें बड़े-बड़े पत्थर मिले। ठीक है, बड़े-बड़े पत्थर मिले, और पत्थर कहां मिले, बरियल साइट्स पे। अब आपका chapter के हेडिंग से रिलेट करो आप, ठीक है, what books and burials tells us. तो हमने बुक्स को तो देख लिया कि बुक्स हमें क्या बताती है, डायरेक्ट history बता रही है, आपने जैसा वैदिक टेक्स्ट को पढ़ा जाना समझा। ठीक है, अब हम दूसरा सेगमेंट देखते हैं बरियल्स का, कि बरियल्स हमें क्या बताते हैं। ठीक है, बरियल्स मतलब क्या है कि जहां पे किसी को दफनाया जाता है। तो हम ये अगर देखें कि यहां यहां इंसान को दफनाया गया था, तो क्या उससे हमें history मिल सकती है, मतलब हम history को जान सकते हैं उस चीज से? जी हां, जान सकते हैं। कैसे जान सकते हैं सर, तो वो आपको मैं आगे chapter का जो पूरा पार्ट है इसमें समझाने वाला हूं। थीम क्लियर हो गई आपको, ठीक है, अब थीम क्लियर हो गई तो हम टॉपिक पे आते हैं। तो जैसे अगर आप ये देखोगे, ठीक है, ये क्या है, ये एक बरियल साइट है, ठीक, और ये साउथ इंडिया में जैसे इस तरह की एक बरियल साइट है। ये मेगालिथिक क्यों हुई, क्योंकि मेगालिथिक, लिथिक क्या होता है, आपने जैसे पढ़ के आए हो, नियोलिथिक, पेलियोलिथिक, ठीक है, मेसोलिथिक, तो वो क्या है, पत्थर, लिथिक यानी पत्थरों से स्टोन एज से जुड़ा हुआ है। तो अब यहां पे लिटरेरी मटेरियल तो आया नहीं है, ठीक है, तो क्योंकि लिखा हुआ बुक्स नहीं मिला आपको, तो आप अभी भी स्टोन एज ही चल रहा है साउथ इंडिया में, तो तो स्टोन एज चल रहा है, लेकिन इस स्टोन एज को मेगालिथिक कहा जा रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बड़े-बड़े पत्थर, मेगा स्टोन्स देखने को मिल रहे हैं। तो बड़े-बड़े पत्थर आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। जैसे आप ये देखोगे बड़े-बड़े स्टोन बोल्डर्स हैं, ठीक है, ये स्टोन बोल्डर जो है, तो यहाँ पे ये क्या है, ये आप देखोगे तो कोई तंदूर बंदूर नहीं है ये, ठीक है, ये क्या है, ये, ये एक तरह से कब्र बनाई गई है, यहाँ पे इंसान को दफनाया जाता था, ठीक है, यहाँ पे इंसान को दफनाया जाता था। तो these stone boulders, ठीक है, मेगालिथिक स्टोन क्यों कहा जा रहा है, मेगालिथिक स्टोरी क्यों कहा जा रहा है? अब ये SILENT SENTINELS जो है ना, वो टर्म आपको जब पूरा टॉपिक समझा दूंगा उसके बाद क्लियर होगी। तो ये जैसे यहां पे किसी को दफनाया जाएगा मान लो, ठीक है, तो अब ये किसी को जब दफनाया जाएगा तो उस को आइडेंटिफाई करने के लिए कि हाँ इस इंसान को यहाँ दफनाया गया है, एक तरह से कब्र जो पत्थरों से बनाई जाती थी और वो बड़े-बड़े पत्थर थे, इसलिए उसे मेगालिथिक स्टोरी के नाम से डाला गया है, ठीक है। अब इसका यूज क्या होता था स्टोन बोल्डर्स का देख लो, तो use to mark burial sites, burial sites को मार्क करने के लिए पत्थर लगाए जाते थे। बरियल साइट मतलब क्या, जैसे अब ये जमीन है पूरी, ठीक है, यहाँ एक पेड़ है, समझ में आता है, ठीक, यहाँ पे मान लो एक कोई गाय है, जो भी जानवर आपको बताना है इसको चार पेयर कर देते हैं, ये सिंग कर देते हैं दो, तो ये एक पूरा प्लेन है। अब यहाँ पे आप अगर किसी को दफना रहे हो तो अब यहाँ पे आप दफना दोगे, दफना दोगे और वो इंसान फिर मिट्टी में वापस दब जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा एरिया कहाँ दफनाया है, तो आप उसको मार्क करना चाह रहे हो, ठीक है। तो ये स्टोन बोल्डर जो थे बड़े-बड़े, ठीक है, they were used to mark burial sites. तो बरियल साइट्स जहां किसी को दफनाया है ना आपने, ठीक है, जैसे ये किसी को दफनाया है आपने, तो दफनाने के बाद में आप उस जगह को मार्क करने के लिए पत्थरों से इस तरह से क्या कर देते थे, पूरा उसको एनसर्कल कर देते थे। अलग-अलग तरीके होते हैं। देखो ये जो आपको मेगालिथ साइट्स मिली है तो इसमें अलग-अलग तरीकों से मिली होगी। हो सकता है कहीं पे एक बड़ा सा पत्थर डाल दिया हो, बस खत्म हो गया काम, ठीक है, कि इस पत्थर के नीचे हमने दफनाया है जो भी हमारे रिलेटिव है उनको, तो ये बरियल साइट हो गई एक, ठीक। अब अच्छा बोलोगे सर आपको उससे history कैसे पता चली, ये समझ नहीं आ रहा है, तो थोड़ा सब्र रखो, आगे आपको समझ में आती जाएगी चीजें। अब कहीं कहीं पे क्या होता था, कहीं कहीं पे जैसे इस तरह से दफनाया जहां जाता था वहां जो ये पिठौल बनाया जाता था, एक मतलब जो गड्ढा बनाया जाता था ना, उसके आजू बाजू पत्थर जमा दिए जाते थे, बोल्डर्स जमा दिए जाते थे, ठीक है। तो ये अलग अलग तरीके होते थे मेगालिथिक साइट्स, जो बरियल साइट्स थी उन्हें जानने के, समझने के, देखने को मिलते थे, ठीक है। The practice of erecting megalithic began about 3000 year ago. अब देखो 3000 ईयर अगो, 3500 ईयर अगो, तो वो वैदिक टेक्स्ट से मिलता ही टाइम पीरियड है, ठीक है, क्योंकि लेटर वैदिक टेक्स्ट तो 3000 ईयर, ईयर के आसपास ही आए। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में अगर आप देखोगे, जानोगे, समझोगे चीजों को, तो the practice of erecting megalithic began about 3000 year ago, लगभग लगभग 3000 साल पहले ये चालू हुई है। Prevalent throughout the Deccan South India in the north east and Kashmir, ठीक है। तो Deccan South India, Deccan South India ये क्या है, सिक्स्थ क्लास के बच्चे अगर कंफ्यूज हो रहे हैं तो वो क्लियर कर देता हूं, ठीक है। हमारा जानवर भी गया, पेड़ भी गया, सब कुछ गया, ठीक है। तो ये वाला एरिया जो है पूरा साउथ इंडिया, ये डेक्कन पार्ट जो रह गया, ठीक है, उसके बाद फिर नॉर्थ ईस्ट और कश्मीर, इन रीजन्स में आपको मेगालिथिक साइट देखने को मिलेगी। क्लियर क्लियर हो गया? नॉर्थ ईस्ट ये है, कश्मीर ये है, डेक्कन और साउथ इंडिया ये है। इन रीजन्स में आपको मेगालिथिक साइट्स देखने को मिल जाएगी। क्लियर? तो अब आगे जैसे देखते हैं megalithic sites. While some megalithic can be seen on the surface, other megalithic burials uh, are often underground. अब जैसे आप बुर्जहोम के बारे में पढ़ के आए हो chapter 2 में, पढ़ा है बुर्जहोम, तो बुर्जहोम में क्या देखा था आपने कि वहां पे अंडरग्राउंड आपको क्या देखने को मिलेंगे, मेगालिथिक साइट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये जो मैप है इसे ध्यान रखना आप, इस मैप में आपको ये जो चीजें देखने को मिल रही है तो आप, आपको इसमें पेलियोलिथिक साइट्स देखने को मिल जाएगी, जो पुराने जहां पे जैसे भीमबेटका एक पेलियोलिथिक साइट थी, इसके बारे में पढ़ा था पुराने समय में जब स्टोन एज का जो स्टार्टिंग पीरियड रहा, भीमबेटका हो गया। फिर जैसे आप देखोगे मेगालिथिक साइट्स क्या है, तो ब्रह्मगिरी, अभी नेक्स्ट वीडियो में आप ब्रह्मगिरी के बारे में पढ़ोगे, ठीक है। तो यहां से आपको चीजें क्या है रिलेट कर पाओगे, आसानी रहेगी। तो while some megalithic can be seen on the surface, other megalithic burials are often underground. तो कुछ अंडरग्राउंड भी होती थी, ठीक है, जैसे बुर्जहोम में, और कुछ सरफेस पे भी देखने को मिल जाती है। जैसे आप ये देखोगे तो आपको कुछ ऊपर सरफेस पे भी देखने को मिल रही है, ठीक है, ये सारी चीजें रहती है। Archaeologist find a circle of stone boulders और a single large, single large stone standing on the ground. तो दो तरह की मेगालिथिक साइट्स देखने को मिलती थी, जो मैंने आपको स्टार्टिंग बताया। या तो क्या होता है कि जैसे ये यहाँ पे किसी को दफनाया जा रहा है तो आजू बाजू बोल्डर्स जमा दिए जाते थे, ठीक है, या फिर क्या होता था, या फिर दूसरा तरीका ये होता था कि एक बड़े से पत्थर के नीचे किसी को दफना दिया जाता था। ऐसा नहीं कि पत्थर पटक देते थे उसके ऊपर, सिस्टमेटिकली किया जाता होगा रिचुअल्स में, ठीक है, अंडरग्राउंड मतलब पूरा उसको दफन करके फिर पत्थर रख दिया जाता होगा, ताकि आप आइडेंटिफाई कर पाओ कि यहां हमने हमारे रिलेटिव को, नियर एंड डियर वन को क्या किया है, दफनाया है। जैसे क्या होता है, अब पता नहीं आप में से कुछ लोग करते नहीं करते हैं, ठीक, हम क्या करते थे, जैसे ग्राउंड में अगर कुछ सामान छुपाना रहता था स्कूल में, तो क्या करते वहां गड्ढा करके उस सामान को छुपा देते थे वहां पे। अब वो सामान में ऐसा भी हो सकता है पांच रुपए का सिक्का हो एक, ठीक है, फिर उसके ऊपर क्या करते थे, उसके ऊपर एक बड़ा सा पत्थर ला के रख देते थे। तो उससे क्या रहता था, हमें पता रहता था कि यहाँ पे ये हमने पैसे छुपाए हैं, ठीक है, छोटे थे तब, तब ऐसा करते थे, क्लियर है। तो ये एक मेगालिथिक साइट जो है, तो जो पत्थर जमाए जाते थे उसका पर्पस ही होता था कि आप आइडेंटिफाई कर पाओ बरियल साइट को, ठीक है। वाइल सम, ये भी हो गया, ये भी हो गया। तो how megalithics were built, हाँ सवाल ये आता है कि मेगालिथिक साइट बनाई कैसे जाती थी, तो वही दफनाया जाता था, बोल्डर्स को इरेक्ट किया जाता था, उन्हें गड़ाया जाता था और सारी चीजें, ताकि वो आइडेंटिफाई कर पाओ आप। ये एक पूरा प्रोसेस होता था, क्लियर है। अब आप बोलोगे सर ये तो आपने हमको ये सारा सब कुछ समझा दिया कि काम कैसे हो रहा है, ऐसे बरियल साइट बन रही है, history, history क्या जानने को मिली ये बताओ, बस काम की चीज ये है, ठीक है। तो देखो, all these burials have some common features. क्या कॉमन फीचर्स थे? तो ये बरियल्स में क्या होता था, the dead were buried with distinctive pots, ठीक है। डिस्टिंक्टिव पॉट्स मतलब क्या है कि मटकी वगैरह जो होती थी, जो आप इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी देख के आए हो, ठीक है। तो जैसे क्या होता था, अधिकतर रेड और ब्लैक कलर में जो होती थी, रेड और ब्लैक वेयर जो होते थे, तो ये पॉट्स के साथ में उन्हें दफनाया जाता था। अब ये पॉट्स के साथ में दफनाया जाता तो उनके काम का सामान रहता था मटकों में, जैसे ग्रेन्स भी डाल दिए जाते थे, ठीक है। तो ये दर्शाता है क्या कि people believed in life after death, जन्म के बाद भी एक जीव, मृत्यु के बाद भी एक जीवन होगा, वो उस चीज में विश्वास रखते थे। आया समझ में? फिर क्या है, tools and weapons of iron and skeleton of horses are found. अब इन मेगालिथिक साइट्स में क्या होता है, बरियल ग्राउंड जो है, क्योंकि आज तो हमने क्या किया, सब एक्सकवेट के लिया, ठीक है। अब ऐसे डरते नहीं है कि दफने द, कब्र में से अगर उसको निकाल लेंगे बाहर तो वो वापस भूत बन के आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो हमने जब आर्कियोलॉजिस्ट ने उसे एक्सकवेट किया ना, निकाला ना बाहर, तब क्या होता है, तो हमें क्या क्या मिला, टूल्स और वेपन्स मिले जो आयरन के थे। अब एक सवाल है आपकी बुक में, क्या इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी आयरन का यूज हो रहा है? तो नहीं, वहां पे कॉपर और किसका होता था, ब्रोंज का। तो अब यह समझ में आता है कि अच्छा, history ये बताती कि इस टाइम पीरियड तक 3000 साल पहले, ठीक है, आयरन कहीं ना कहीं यूज में आना स्टार्ट हो गया था। तो tools and weapons of iron and skeleton of horses are found, skeleton of horses. अब घोड़े के भी स्केलेटन देखने को मिल रहा है, मतलब क्या कि क्या हॉर्सेस को भी दफनाया जाता था? तो आपको एक समझ में आएगी चीज की हाँ, हॉर्सेस बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट हुआ करते होंगे उस सोसाइटी में, उस टाइम पीरियड में, ठीक है। फिर क्या है, horse equipments and ornaments of stone and gold are also found. तो, uh, ornaments of stone and gold, अब स्टोन एंड गोल्ड तो दिखती बात है, स्टोन गरीबों के लिए होगा, गोल्ड अमीरों के लिए होगा। यही चीज आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको जानने को मिलेगी, आपको डिस्टिंक्शन समझ में आएगा कि कैसे समाज बटा हुआ था उस समय पे, ठीक है, मतलब क्या, अ, डिफरेंसेस थे या नहीं थे। तो देखो रिटर्न मटेरियल कुछ नहीं है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जो मटेरियल रिमेन्स मिले हैं ना हमें, उससे हम समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। कहीं सोना मिल रहा है, कहीं पत्थर मिल रहा है, तो कुछ तो डिफरेंस होगा, सोने वाला इंसान ज्यादा शायद बड़ा हो, सोशल डिफरेंसेस हम जानने को मिलेंगे। तो horse equipments and ornaments of stone and gold are found, clear है। तो जैसे आप ये देख लो, हॉर्स इक्विपमेंट तो घोड़े की नाल वगैरह ये सारी चीजें, एक्स कुल्हाड़ी वगैरह, ड्रैगर, मतलब ये सारी चीजें इसका इस्तेमाल, तो ये पत्थरों के भी मिलते थे, लोहे के भी मिलते थे, ये सारी चीजें मिलती थी, ठीक है। तो अब हाँ, एक चीज जो लास्ट में रह गई हमारी कि सर ये SILENT SENTINELS क्या हुआ। सेंटिनल्स मतलब होता है प्रहारी, प्रहारी मतलब समझते हो ना, जैसे जो रक्षा करने के लिए खड़ा रहता है, पहरेदार जो होता है, प्रहारी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि बरियल अगर आप देखोगे ये, तो इस बरियल के लिए क्या कहा गया है, The Story of Megaliths। तो बड़े-बड़े पत्थर जो है ना, ये प्रहारी का काम कर रहे हैं, पहरेदार बन के खड़े हैं। किसकी? तो जो जिस भी अंकल को यहाँ पे दफनाया गया होगा ना, ये उनके पहरेदार बन के खड़े होंगे, ठीक है। इस सेंस में टॉपिक का नाम लिखा है, क्लियर है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम यही समझेंगे कि बुक्स हमें क्या बताती है वो तो हमने पढ़ के देख लिया, तो व्हाट बरियल्स टेल अस, तो बरियल्स से हम और क्या-क्या history के बारे में जान सकते हैं, स्पेसिफिकली साउथ इंडिया की, वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। आशा करता हूं यहां तक चीजें आपको समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास, अ, फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.